हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहता है, झुर्रियों की प्रॉब्लम है, दाग धब्बों की प्रॉब्लम है, आपके चेहरे पे ग्लो नहीं है, आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा झाइयाँ आ गई है, उसे ठीक करना चाहते हैं, साथ में अपने चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो लाना चाहते हैं, फेशियल जैसा निखार चाहते हैं, तो इस रेमेडी को लगाने से आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा फ़र्क आएगा। सर्दियों के लिए ये वाली रेमेडी बहुत ज़्यादा अच्छी है, आप भी इसे ट्राई करें। अगर आपकी स्किन पे सिर्फ ग्लो चाहते हैं तब भी आप इसे लगा सकते हैं, बहुत अच्छी रेमेडी है। चलिए देखते हैं इसे किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है।
तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ बेसन। बेसन सबके घर में मिल जाता है। एक चम्मच आपको बेसन लेना है। बेसन हमारे चेहरे के दाग धब्बों को दूर करता है, झाइयों को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो एक चम्मच भर के यहाँ पे बेसन लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ मलाई। जो दूध के ऊपर मलाई आती है, मैंने उसी का यूज़ किया है। ये हमारी स्किन पे बहुत अच्छा ग्लो लाती है, ड्राइनेस को दूर करती है, चेहरे पे बहुत अच्छा निखार लाएगी, चेहरे को मॉइस्चराइज करेगी। तो आधा चम्मच दूध की मलाई लेने बहुत ज़रूरी है। सर्दियों का मौसम है तो आप ज़रूर मलाई लें, चाहे आपकी स्किन Oily हो या फिर ड्राई हो। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक चम्मच गेहूं का आटा। गेहूं का आटा भी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। अगर आपकी स्किन को सूट करता है तो गेहूं का आटा ले लें, नहीं तो दो चम्मच आप बेसन ले सकते हैं और इसकी जगह आप मुल्तानी मिट्टी ले सकते हैं। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा लेमन का रस ले रही हूँ। लेमन के अंदर विटामिन सी होता है, ये आपके कलर को फेयर बनाता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लेमन का रस लिया है। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो इसकी जगह आप ऑरेंज का रस ले सकते हैं या फिर टमाटर का रस ले सकते हैं। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक चम्मच शहद। शहद भी हमारे चेहरे को मॉइस्चराइज करेगा, दाग धब्बों को दूर करेगा, झाइयों को दूर करने में हेल्प करता है। तो यहाँ पे आपको शहद जरूर लेना है। शहद से हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करती है और सर्दियों में शहद लेना बहुत ज़रूरी है। सभी स्किन वालों को शहद सूट करता है। तो यहाँ पे एक चम्मच भर के शहद ले लेना है। अब लास्ट में मैं यहाँ पे कच्चा दूध ले रही हूँ। कच्चा दूध भी आपके कलर को फेयर बनाता है, दाग धब्बों को दूर करने में हेल्प करता है, झाइयों को दूर करता है। तो यहाँ पे डेढ़ चम्मच के करीब मैंने कच्चा दूध लिया है। अच्छे से सबको मिक्स कर लेना है। बहुत अच्छा face pack है, आपके कलर को फेयर बनाएगा, आपके चेहरे पे दाग धब्बे jhaiyan हैं तो उन्हें भी ठीक करेगा। अच्छे से इसे मिक्स करें। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं बहुत अच्छा face pack बनके तैयार हो चुका है। ये आपके चेहरे के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। इससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। जितनी भी प्रॉब्लम है दाग धब्बों की वो भी दूर होने वाली है, jhaiyan आए तो वो भी दूर होगी, ड्राइनेस दूर होके चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आएगा। तो मैंने मिक्स कर लिया है। चलिए फटाफट से लगाते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। इसे आपको हफ्ते में तीन से चार बार लगाना है। तो चलिए फटाफट से इसे लगा लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, अपने चेहरे को अच्छे से साफ करना है, उसके बाद आपको ये लगाना है। अगर आप चाहें तो नहाने से पहले लगा सकते हैं, नहीं तो आप नाइट में भी लगा सकते हैं। जब भी आपको टाइम मिले लगा लीजिए और अच्छे से लगा के इसे पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दें। उसके बाद ये हल्का सा ड्राई होगा, पूरा नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर हमने मलाई का यूज़ किया है। उसके बाद अपने चेहरे को गुनगुने पानी से धो लेना है। चेहरा धोने के बाद आप देखेंगे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। तो इस रेमेडी को हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर यूज़ करें। आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।